बॉलवड इंडस्ट्री में मलाइका अरोडा के रिलेशन को लेकर काफी चर्चा रही है बीदे लॉकडाउन पीरियट के दौरान अरजन कपोर उनके रुमर बॉर्ट्रेंट मलाइका के साथ ही उनके अपाटमेंट में नजाराएं थे महीनों गुजारते लेकिन अनलॉक होने के बाद मलाइका जो अपने शो इंडियास बेस डांसर की शूटिंग में काफी विस नजर आए मलाइका अरोडा के साथ अरजन का पूर नजर नहीं आए है फिर लेकिन अरजन के साथ अपने सेकंड मेरिश से जुरी ख़बो को विराम अब तक अरजन के साथ मलाइका नहीं लगाना चाहते पार्टी इस फंक्शन में, क्लब पार्टी में, ब्राइविट पार्टी में मलाइक अर्जुन के साथ ही नजर आती है दोनों रिलेशन में हैं ये बात तो कन्फरम है ओफिशियल इनों ने अपने रिलेशन को कर भी दिया है लेकिन अर्जुन मलाइका की दूसरी शादी की खबरे आई उसके बाद अब मलाइका को फिर दुल्हन के रूप में देखा गया है लेकिन इस बार दुल्हन बनी मलाइका अर्जुन की शादी में दुल्हन बनकर पहुँशने के लिए नहीं बलकि अपने शो इंडियास बेस्ट डांसर के स्टेश पर शो के गेस्ट रहे सोनो सूथ के साथ तुमके लगाने के रिए पहुँची सिल्वर कलर के लहंगे में मलाइका काफी फिट, काफी लाजवाब, काफी खुबसुरत नज़र आए मलाइका अरोडा को दुल्हन रूप में लोगों ने काफी पसंद किया लेकिन यहां हम आपको बताना शाहेंगे मलाइका का ये दिलकर शोता आपको दिवाना तो बना रहा होगा दुल्हन के रूप में जो खुब ठुबके लगाती नज़र आए लेकिन एक और बात है जो आप शायद ही जाते हो तरहसल मलाइका अरोडा जो की अरबाज खान के साथ तीन साल तलाख लेने के बाद पहले से अब तक बहुत रिष्टे बगल चुकी है आने की अरबाज के साथ सिर्फ उनकी अब दोस्ती है जो की अपने बेटे अरहान के लिए मुन्हा रही है लेकिन मलाइका अरोडा का विवादि तलाख और अरबर जुन के साथ उनकाफ है दूसरी शादी से पहले शो इंडियास बेस डांसर में अनलॉक के बाद प्रकाशिन्स के साथ दूलहन मेंकर डांस करना सबसे ज़्यादा उनकी शादी की घड़ी को और मुश्किल बना रहा है हमारे लिए इंतजार कराने के लिए मलाइका अरोडा की शादी का वाके में फैंस काफी बेसमजी से इंतजार कर रहे है इसी बीच एक और खबर आपको देते मलाइका अरोडा रीसेंटली अपने बेहत करीवी फैशन डिजाइनर को खो बैठी इसकी वजह से ही वो काफी जादा तकलीफ में भी थी हलाकि मलाइका अरोडा भी काफी जादा खुश है खेर आपको वताना शाहिंगे अपने इस रिपोर्ट में मलाइका हरोडा को जो इस तरह से देखा जा रहा है वो बिज़ी भी नजर आए मलाइका हरोडा के बारे में कहा जाए तो मिलाई कारोडा डिजिस लिए भी है क्योंकि वो दुबारा से अपने काफ पर लौच चुकी है और पैंडेमिंग सिचुएशन में बहुत जादा स्टिक्नियोस के साथ काम करना पर रहा है नेक्स्ट नाइन यूजरूम से द्रिप्ते की रिपोर्ट